एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक साधु महात्मा रहते थे। वह बहुत ही दयालु और परोपकारी थे। दिन रात तपस्या में लगे रहते और लोगों की सहायता करते। गांव के लोग उन्हें बहुत मानते थे और उनकी सेवा में भेंट स्वरूप कुछ अन्न और वस्त्र लाते थे। लेकिन साधु के कुटिया में एक समस्या थी, एक चूहा। वह चूहा साधु के अनाज को हर रोज कुतर देता और कुटिया में इधर उधर उधम मचाता रहता। साधु ने कई बार उसे भगाने की कोशिश की, लेकिन चूहा हर बार लौट आता। एक दिन साधु परेशान होकर अपने एक मित्र, जो कि एक तांत्रिक था, के पास गए और उससे उपाय पूछा। तांत्रिक ने ध्यान लगाया और कहा, इस चूहे की समस्या का समाधान यह है कि इसे बिल्ली बना दो। तब ये डर जाएगा और खुद ही अनाज को नहीं खाएगा। साधु ने अपनी तंत्र विद्या से उस चूहे को एक बिल्ली में बदल दिया। अब चूहा डरने लगा और अनाज से दूर रहने लगा। साधु खुश हो गए कि उनकी समस्या हल हो गई है। लेकिन कुछ दिन बाद साधु ने देखा कि अब कुटिया के बाहर एक कुत्ता आया करता है जो बिल्ली को परेशान करता रहता है। साधु को लगा कि बिल्ली डर के कारण फिर से परेशान है। उन्होंने उसे कुत्ते में बदल दिया। कुछ दिन तक सब ठीक चला, लेकिन फिर एक बड़ा शेर वहां आने लगा और कुत्ते को डराने लगा। साधु ने सोचा कि अब इसको और ताकतवर बनाना पड़ेगा। उन्होंने उस कुत्ते को शेर में बदल दिया। अब वह चूहा जो कि शेर बन चुका था, पूरे जंगल का राजा बन गया। धीरे धीरे उसे अपने पुराने स्वभाव का भी अभिमान होने लगा। वह अहंकारी हो गया और साधु को ही डराने लगा। एक दिन शेर बने चूहे ने साधु पर झपटने की कोशिश की। साधु ये देखकर समझ गए कि यह चूहा अपने असली स्वरूप को भूल गया है और अब अभिमानी हो गया है। साधु ने अपने मंत्र का प्रयोग किया और उसे वापस चूहे में बदल दिया। चूहा फिर से साधु के पास आकर कांपते हुए माफी मांगने लगा। साधु ने उसे माफ कर दिया और कहा, तुम्हारा स्वभाव जो है वही रहना चाहिए। अपनी हद में रहो और कभी अहंकार मत करो। इस प्रकार चूहा वापस अपनी स्थिति में आ गया और उसने कभी भी अहंकार नहीं किया। कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा अपनी सीमाओं में रहना चाहिए और कभी भी अहंकार नहीं करना चाहिए।